नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में OPPO K ten five G versus Vivo Y fifteen S twenty twenty one का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही सिक्स पॉइंट चार पाँच इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो पॉइंट नौ छह इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो K ten five G में ज़ीरो पॉइंट तीन एक इंच जबकि Y fifteen S twenty twenty one में ज़ीरो पॉइंट तीन दो इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि K ten five G से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो K ten five G में एक सौ नब्बे ग्राम्स जबकि Y fifteen S twenty twenty one में एक सौ उन्यासी ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही I P S L C D की डिस्प्ले मिलती है। Aspect ratio K ten five G में बीस दशमलव एक रेशियो नौ जबकि Y fifteen S twenty twenty one में बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो K ten five G में सिक्स पॉइंट पाँच छह इंचेस जबकि Y fifteen S twenty twenty one में सिक्स पॉइंट पाँच एक इंचेस मिलती है। Display resolution K ten five G में seven hundred twenty by sixteen twelve और Y fifteen S twenty twenty one में seven hundred twenty by sixteen hundred मिलता है। Screen to body ratio K ten five G में चौरासी दशमलव चार छः प्रतिशत जबकि Y fifteen S twenty twenty one में तिरासी दशमलव शून्य दो प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो K ten five G में दो सौ उनहत्तर पिक्सेल प्रति इंच जबकि Y fifteen S twenty twenty one में दो सौ सत्तर पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो K ten five G में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और Y fifteen S twenty twenty one की बात करें तो इसमें भी हमें दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सात डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो K ten five G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। और Y fifteen S twenty twenty one में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो K ten five G में Mali G fifty seven M C two जबकि Y fifteen S twenty twenty one में पावर जी ई आठ तीन दो शून्य मिलता है। चिपसेट की बात करें तो K ten five G में MediaTek Dimensity eight hundred ten M T छः आठ तीन तीन और Y fifteen S twenty twenty one में MediaTek Helio P thirty five मिलता है। बात करें रैम की तो K ten five G में आठ गीगाबाइट जबकि Y fifteen S twenty twenty one में तीन गीगाबाइट रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो K ten five G में एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट जबकि Y fifteen S twenty twenty one में बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो K ten five G में अप टू वन टेराबाइट जबकि Y fifteen S twenty twenty one में अप टू वन टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो K ten five G में Android V twelve जबकि Y fifteen S twenty twenty one में Android we eleven देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो K ten five G eight gigabytes RAM एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सत्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। और बात करें Y fifteen S twenty twenty one की तो वो तीन गीगाबाइट रैम बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ दस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो OPPO K ten five G में आठ फ़ायदे और छः नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Vivo Y fifteen S twenty twenty one की तो उसमें छः फ़ायदे और शून्य नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में K ten five G आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में K ten five G आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy A fifty two है, दूसरा Xiaomi Redmi Note ten है, तीसरा Xiaomi Redmi Note ten Pro है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Tecno Camon sixteen Premier है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।